हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका फिर से एक बार संकल्प स्टडी पॉइंट में। तो दोस्तों आज का हमारा टॉपिक है भारतीय संविधान। आज हम रिवीजन सीरीज फिर से चलाने जा रहे हैं और रिवीजन सीरीज का टॉपिक है हमारा भारतीय संविधान। तो देखते हैं भारतीय संविधान कैसे बना, कौन-कौन सी इसमें समितियाँ बनी और क्या-क्या इसमें बनने के उद्देश्य रहे। ठीक हो गया। तो सबसे पहले भारतीय संविधान बनाने के लिए कैबिनेट मिशन लाया गया। कैबिनेट मिशन ये ब्रिटिशों के द्वारा लाया गया। ये किसके द्वारा लाया गया? ब्रिटिशों के द्वारा लाया गया 1946 में। इसके बाद जो हमारी संविधान सभा थी उसका गठन किया गया। अब देखिए कैबिनेट मिशन पहले आया, कैबिनेट मिशन आने के बाद फिर क्या करा गया, हमारा संविधान सभा का गठन किया गया। अभी संविधान सभा का गठन कब किया गया? जुलाई 1946 में किया गया। ठीक है, हमारे दो क्वेश्चन बन जाते हैं। अब फिर देखिए, फिर कहता है संविधान सभा में कितने सदस्य चुने गए? तो संविधान सभा में तीन सौ नवासी सदस्य प्रारंभिक में चुने गए। ध्यान देना, मैं प्रारंभिक की बात कर रहा हूँ। संविधान में प्रारंभिक में तीन सौ नवासी सदस्य चुने गए, जिसमें से हमारे दो सौ जो तिरानवे सदस्य थे हमारे ये ब्रिटिश प्रांत से चुने गए, बयानवे जो सदस्य थे हमारे ये देसी रियासत से, तथा चार सदस्य हमारे चीफ कमिश्नरी से चुनकर आए हुए थे। टोटल हमारे कितने थे? तीन सौ नवासी सदस्य थे। अब देखिए तीन सौ नवासी सदस्य होने के बाद क्या करी गई, संविधान सभा में पहली बैठक कराई गई। संविधान सभा में क्या कराएगी, पहली बैठक कराएगी, ये कराएगी 9 दिसंबर 1946 को। लेकिन इस 9 दिसंबर 1946 में जो संविधान सभा की पहली बैठक हुई, इस बैठक का बहिष्कार किसने कर दिया? हमारा मुस्लिम लीग ने कर दिया। किसने कर दिया? मुस्लिम लीग ने इस बैठक का बहिष्कार कर दिया। अब अगर क्वेश्चन पूछेगा संविधान सभा की पहली बैठक में किसने अध्यक्षता करी, तो हमारे सच्चिदानंद सिन्हा ने इसमें अध्यक्षता करी थी। अब जो हमारे सच्चिदानंद सिन्हा थे, इन्होंने इसमें अस्थायी रूप से क्या करी थी, अध्यक्षता करी थी। तो ठीक है, अब हमने देखा कि अस्थायी रूप से इसमें किसने अध्यक्षता करी, सच्चिदानंद सिन्हा ने करी। मैंने कहा कि संविधान सभा की जो पहली बैठक थी उसका जो बहिष्कार किया वो मुस्लिम लीग द्वारा कर दिया गया। अब जब मुस्लिम लीग द्वारा उसका बहिष्कार किया गया तो उसके बाद क्या करी गई, संविधान सभा की दूसरी बैठक बैठाई गई। दूसरी बैठक बिठाई गई, यह हमारी 11 दिसंबर 1946 में बिठाई गई। अब देखिए 11 दिसंबर 1946 में हमारी दूसरी बैठक बिठाने के बाद संविधान सभा का के लिए एक अध्यक्ष चुना गया। संविधान सभा के लिए एक अध्यक्ष चुना गया जो स्थायी रूप से चुना गया, जो कौन थे हमारे डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद। अब क्वेश्चन दो तरीके से पूछेगा। अगर क्वेश्चन पूछता है संविधान सभा के अस्थायी अध्यक्ष कौन थे, तो हमारे सच्चिदानंद सिन्हा हो जाएंगे। यदि अगर क्वेश्चन पूछता है कि संविधान सभा के स्थायी अध्यक्ष कौन थे, तो हमारे कौन हो जाएंगे, डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद हो गए। ठीक हो गया दोस्तों। अब देखते हैं अगला क्वेश्चन देखते हैं, संविधान सभा में उद्देश्य प्रस्ताव कब रखा गया। सबसे बड़ी बात है संविधान सभा में जो उद्देश्य प्रस्ताव था ये किसके द्वारा रखा गया, तो संविधान सभा में जो उद्देश्य प्रस्ताव था ये हमारा किसके द्वारा रखा गया, जवाहरलाल नेहरू जी के द्वारा रखा गया था। ठीक है, कब रखा गया, तो ये रखा गया हमारा तेरह दिसंबर उन्नीस सौ छियालीस को रखा गया। अब ठीक है, तेरह दिसंबर उन्नीस सौ छियालीस को प्रस्ताव तो रख दिया, लेकिन उस प्रस्ताव को संविधान सभा ने पारित या फिर उसको स्वीकृत कब किया, तो देखिए ये करा हमारा क्या, बाईस जनवरी बाईस जनवरी 1947 में। कब करा गया? 22 जनवरी उन्नीस सौ सैंतालीस को क्या करा गया? संविधान सभा द्वारा इसको स्वीकृत किया गया। किसको? उद्देश्य प्रस्ताव को, जो संविधान में रखा गया था जवाहरलाल नेहरू जी के द्वारा। अब देखिए, फिर हमने बात करी संविधान के सलाहकार समिति के अध्यक्ष कौन थे? तो हमारी जो संविधान में सलाहकार समिति बनी, उस सलाहकार समिति के जो अध्यक्ष बने वो हमारे कौन बने? वी एन राव बने। ठीक हो गया। अब ठीक है, अब आगे देखते हैं। अब देखिए अगला क्वेश्चन पूछता है, संविधान के सलाहकार समिति के अध्यक्ष हमने बता दिया है इससे पहले बी एन राव रहे। अब देखिए संविधान सभा के लिए कितनी समितियां बनाई गई? अब जब संविधान सभा बनाई गई तो संविधान सभा बनाने के लिए क्या बनाई गई? हमारी तेरह समितियां बनाई गई। इन तेरह समितियों के द्वारा क्या की गई? हमारी संविधान सभा की स्थापना तो करी गई, साथ साथ में संविधान बनाने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई। किसने? इन तेरह समितियों ने। ठीक हो गया। अब देखिए जो संचालन समिति के अध्यक्ष थे, संचालन समिति, अब अध्यक्ष कौन थे हमारे? अगर हम स्थायी अध्यक्ष की बात करेंगे तो डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद थे। अगर हम संचालन समिति का काम किसने किया करेंगे तो ये भी किसने करा? हमारा जो अध्यक्ष थे वो भी डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद थे। अब जो अध्यक्ष होता है, अध्यक्ष के द्वारा ही क्या किया? संचालन किया गया। आप ऐसे याद कर सकते हैं। कैसे याद करेंगे? संविधान सभा का जो हमारा स्थायी अध्यक्ष था उसी के द्वारा संचालन किया जाता है। आप ऐसे इस ट्रिक बना के इसको याद कर सकते हैं। फिर उसके बाद देखिए प्रांतीय समिति के अध्यक्ष कौन थे? अब जो हमारी प्रांत थी, जो हमारे प्रांतों में बांटा गया था, इस प्रांत की समिति थी जो, उस समिति का जो अध्यक्ष बनाया गया वो हमारा सरदार वल्लभ भाई पटेल को बनाया गया। ठीक हो गया। अब देखिए संघ समिति के अध्यक्ष, अब संघ समिति का मतलब केंद्र लेवल से है। अब संघ समिति के जो अध्यक्ष बनाए गए वो संघ समिति के अध्यक्ष हमारे जवाहरलाल नेहरू जी बना दिए गए। ठीक हो गया। अब देखिए अब प्रारूप समिति के अध्यक्ष कौन बनाए गए? इसको प्रारूप समिति या फिर इसी को हमारी ड्राफ्टिंग कमेटी भी कहा जाता है। ठीक हो गया। प्रारूप समिति को ही हमारी क्या कहा जाता है? ड्राफ्टिंग कमेटी भी कहा जाता है। अब देखिए ये प्रारूप समिति के कितने सदस्य थे? तो इसके कितने सदस्य थे? हमारे सात सदस्य थे। इस बात को ध्यान में रखना, जो हमारी प्रारूप समिति थी उसके कितने सदस्य थे करके क्वेश्चन पूछा जाता है, तो इसके हमारे सात सदस्य थे। अब देखिए जो प्रारूप समिति थी इसके जो अध्यक्ष चुने गए वो कौन चुने गए? हमें डॉक्टर भीमराव अंबेडकर चुने गए। ठीक हो गया। अब देखिए इसके बाद आगे देखते हैं। फिर देखिए भारतीय संविधान के निर्माण के समय, भारतीय निर्माण, भारतीय संविधान में के निर्माण में कितना समय लगा? क्वेश्चन पूछता है कि जो भारतीय संविधान था उसके निर्माण में कितना समय लगा? तो देखिए दो वर्ष ग्यारह माह अठारह दिन का समय लगा। कितना लगा? दो वर्ष ग्यारह माह अठारह दिन का समय लगा। फिर उसके बाद देखिए संविधान को अंगीकृत कब किया गया? कहने का मतलब है संविधान बनकर तैयार कब हुआ और संविधान सभा द्वारा उसको कब स्वीकृति दी गई या फिर उसको कब अंगीकृत कर लिया गया? तो देखिए जो संविधान थी हमारी, संविधान को अंगीकृत करा गया था छब्बीस नवंबर उन्नीस सौ उनचास को। यानी अगर कहेंगे कि संविधान को लागू कब किया गया तो लागू किया गया कब? छब्बीस जनवरी उन्नीस सौ पचास को। कब किया गया? छब्बीस जनवरी हमारा उन्नीस सौ पचास को किया गया। ठीक है।
अब देखिए, संविधान सभा जब क्या करे, अंगीकृत करते समय जो संविधान सभा के कितने सदस्यों द्वारा हस्ताक्षर किए गए, ये क्वेश्चन इस तरीके से पूछा जाता है। जिस समय हमारा संविधान बना तो संविधान बनने के बाद क्या हुआ कि जो सदस्य थे हमारे संविधान सभा के, कितने सदस्य उस समय उपस्थित थे और कितने सदस्यों द्वारा संविधान सभा को अंगीकृत करते समय हस्ताक्षर किए गए थे। क्वेश्चन पूछता है तो हमारे कितने सदस्यों ने करा था, दो सौ चौरासी सदस्यों ने करा था। सबसे बड़ी बात दोस्तों, ये चीज़ अपने दिमाग में पहले से डाल देना। मैं कह रहा हूँ कि तीन सौ नवासी सदस्य प्रारंभिक में थे, लेकिन मैंने कहा था कि एक बार क्या करा था, जब हमारी जो पहली बैठक हुई थी संविधान सभा की 9 दिसंबर हमारे कब हुई थी, 1946 में, इसका मैंने कहा था कि मुस्लिम लीग ने विरोध कर दिया था। मुस्लिम लीग क्या चाहता था कि अपना अलग सा संविधान हो, पाकिस्तान क्या चाहता था कि हमारा अलग सा संविधान हो, उसमें पाकिस्तान के कानून हो, ठीक है। तो क्या करा गया, इसमें से जो हमारे मुस्लिम, सिख, ईसाई, हमने सभी लोगों को ऐड करा हुआ था, उसमें से जो मुस्लिम समुदाय था उसको हटा दिया गया। तो उसके बाद जो हमारे सदस्यों की जो संख्या रही थी वो हमारी उसके बाद दो सौ नवासी रह गई थी, ठीक हो गया। तीन सौ नवासी से घटकर कितनी हो गई थी हमारी, दो सौ नवासी सदस्यों की संख्या हो गई थी, ठीक हो गया। अब देखते हैं आगे, इस बात को ध्यान दीजिएगा। अब उसके बाद देखिए, अगर क्वेश्चन पूछेगा, मैंने कहा था कि संविधान अंगीकृत करते समय संविधान सभा के कितने सदस्यों द्वारा हस्ताक्षर किए गए, तो हमारे दो सौ चौरासी सदस्यों द्वारा क्या किए गए थे, हस्ताक्षर किए गए थे। ये पूछा गया क्वेश्चन है, फिर से एक बार इस पर ध्यान दीजिएगा। अब देखिए, संविधान में शुरुआत में कितने अनुच्छेद व अनुसूचियाँ थी, तो ध्यान देना, संविधान में शुरुआत में हमारे तीन सौ पचानवे अनुच्छेद थे, ठीक हो गया, और आठ हमारी अनुसूचियाँ थी और बाईस हमारे भाग थे, ठीक हो गया। कितने थे, तीन सौ पचानवे अनुच्छेद थे, आठ अनुसूचियाँ थी और बाईस हमारे इसके भाग थे। अब देखिए, अभी अनुसूचियाँ कितनी हैं हमारी, अभी अनुसूचियाँ हैं बारह, लेकिन अब, अब अनुच्छेदों की बात करेंगे तो अनुच्छेद हमारे भी साढ़े चार सौ प्लस में हो चुके हैं, लेकिन उनको हम साढ़े चार सौ ना कह के तीन सौ पचानवे ही कहेंगे, क्योंकि उनके अंदर क ख ग करके उन चीज़ों को जोड़ा गया है, ठीक हो गया। हमारे जो मूल अनुच्छेद हैं वो तीन सौ पचानवे हैं, क्योंकि उसी के अंदर एडिशनल में ए बी सी डी करके चीज़ों को जोड़ा गया है। अगर कुल वाली दृष्टि से देखेंगे तो साढ़े चार सौ प्लस में हमारे अभी अनुच्छेद हो चुके हैं, ठीक हो गया। अब देखिए, हमारी जो आठ अनुसूचियाँ थी, उस आठ अनुसूचियों को अब कितनी अनुसूचियाँ कर दी गई, अब उनको बारह अनुसूचियाँ कर दी गई। कितनी कर दी गई, बारह कर दी गई। अब देखिए, अब हमारी अनुसूचियों की जब बात करेंगे तो मैं फटाफट से एक बार अनुसूचियों का आपके साथ रिवीजन करा देता हूँ। पहले में जो थे तो हमारा क्या था, संघ एवं राज्य क्षेत्र, ठीक हो गया। हमारा क्या था, पहले में राज्य एवं संघ क्षेत्र था, ठीक है, अनुसूची फर्स्ट में। अनुसूची दूसरे में किसकी बात करी गई थी, अनुसूची दूसरे में हमारी वेतन और भत्तों की बात करी गई थी, ठीक हो गया। अनुसूची तीन में हमारी किसकी बात करी गई थी, शपथ ग्रहण की बात करी गई थी, ठीक हो गया। अनुसूची चार में हमें क्या कहा गया था, राज्यसभा में सीटों का आवंटन कहा गया था, ठीक है। उसके बाद अनुसूची पाँच में हमें क्या कहा गया था, राज्यसभा में एस सी एस टी के लिए क्या कहा गया था, आरक्षण की बात करी गई थी। अब उसके बाद अनुसूची छः में क्या कहा गया था, अनुसूची छः में कहा गया था पूर्वोत्तर के राज्यों के लिए विशेष प्रावधान या फिर आरक्षण की व्यवस्था कही गई थी, ठीक हो गया। उसके बाद अनुसूची सात में हमारा क्या कहा गया था, शक्तियों का विभाजन कहा गया था। जो हमारा कौन कौन सी शक्तियाँ थी, हमारी राज्य सूची, ठीक हो गया, सूचियों का जो विभाजन था हमारा अनुसूची सात में था, जो हमारी राज्य सूची, संघ सूची और समवर्ती सूची के बारे में बताता है। उसके बाद हमारी कौन सी थी, अनुसूची आठ आती है। अनुसूची आठ में भाषाओं का यानी कि बाईस भाषाओं का जिक्र करा गया था। अब देखिए, अब मैंने कहा जब मूल रूप से, जब मूल पहले में जब हमारा संविधान बना था तो उस समय जो अनुसूचियों की संख्या थी, मैंने कहा कि आठ संख्या थी, ठीक है। अभी मैं कह रहा हूँ बारह, तो ये कब जोड़ी गई, ठीक है, ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन होता है। हमारा जो नौवीं अनुसूची थी ये भूमि संबंधित थी, भूमि सुधार कानून से संबंधित थी, ठीक हो गया। तो इसके लिए क्या करा गया, संविधान में पहला संविधान संशोधन किया गया। क्या किया गया, पहला संविधान संशोधन किया गया कब, 1951 में, ठीक हो गया। पहला संविधान संशोधन 1951 में क्या जोड़ा गया, भूमि संबंधी जो कानून थे उसको जोड़ा गया, ठीक है। उसके बाद देखते हैं, फिर उसके बाद हम आते हैं कौन सा, दसवीं अनुसूची को कब जोड़ा गया। अब जो दसवीं अनुसूची थी हमारी, दसवीं अनुसूची किससे संबंधित थी, ये दल बदल से थी। किससे थी हमारी, ये दल बदल कानून से थी। अब देखिए जो ये दल बदल कानून थे इनको कब हटाया गया। अब देखिए, अब जो दल बदल कानून थे इन कानूनों को हमारा क्या बनाया गया, अनुसूची कब बनाया गया। अगर दसवीं अनुसूची में कब जोड़ा गया तो उसको देखेंगे कब जोड़ा गया ये। इसके लिए हमारा बावनवां संविधान संशोधन किया गया कब, 1985 में। कब किया गया, 1985 में क्या किया गया, बावनवां संविधान संशोधन किया गया। और जो हमारा दल बदल कानून था उसको हमारा क्या बनाया गया, भारतीय संविधान का अंग बनाया, यानी कि अनुसूची क्या बनाई गई, बनाई गई उसको, ठीक हो गया। अब देखिए, अब उसके बाद देखते हैं आगे, फिर उसके बाद हमारी ग्यारहवीं अनुसूची जोड़ी गई। अब ग्यारहवीं अनुसूची कब जोड़ी गई, ये जोड़ी गई हमारी तिहत्तरवां संविधान संशोधन, तिहत्तरवां संविधान संशोधन 1993 में, ठीक हो गया। 1993 में क्या करी गई हमारी ग्यारहवीं अनुसूची को जोड़ा गया जो हमारा पंचायती राज से रिलेटेड था, ठीक हो गया। अब उस पंचायती राज में कितने कार्य क्षेत्रों को जोड़ा गया, तो उसमें उनतीस कार्य क्षेत्र जोड़े गए, ठीक हो गया। उन उनतीस कार्य क्षेत्रों में से अगर क्वेश्चन पूछेगा उत्तराखंड में कितने कार्य क्षेत्र हमारे लागू हैं, तो उत्तराखंड हमारे कितने हैं, चौदह कार्य क्षेत्र अभी लागू हैं, ठीक हो गया। उसके बाद देखते हैं, अब फिर बात करते हैं हम बारहवीं अनुसूची की। अब देखिए बारहवीं अनुसूची को कब जोड़ा गया, बारहवीं अनुसूची के लिए क्या करा गया, चौहत्तरवां संविधान संशोधन करा गया कब, 1993 में, ठीक हो गया। और इसको क्या बनाया गया, हमारी नगर पंचायत एवं नगर पालिकाएं की व्यवस्था करी गई, ठीक हो गया। अब एक चीज़ देखिए, अगर मैंने कहा नगर पंचायतों की व्यवस्था करी गई, अब नगर पंचायतों में जो हमारे कितने कार्य क्षेत्रों को उसमें जोड़ा गया, तो उसमें हमारे अठारह कार्य क्षेत्रों को जोड़ा गया था। ये थोड़ा ध्यान में रखने वाली बातें हैं, इंपॉर्टेंट हैं, इनको देखिएगा।
ठीक है, अब देखिए हमारी लगभग अनुसूचियां पूरी हो चुकी हैं। ठीक है, उसके बाद देखिए मैंने कहा तीन सौ पचानवे अनुच्छेद थे। ठीक है, आठ अनुसूचियां थी और बाईस भाग थे। ठीक हो गया। अब देखिए संविधान सभा में डॉक्टर भीमराव अंबेडकर ने किस क्षेत्र से चुनाव लड़ा, ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, लगभग पूछा जाता है। ठीक हो गया। संविधान सभा में डॉक्टर भीमराव अंबेडकर द्वारा किस क्षेत्र से चुनाव लड़ा गया, तो ये पश्चिम बंगाल से लड़ा गया था। कहाँ से लड़ा गया था? पश्चिम बंगाल से लड़ा गया था। लेकिन डॉक्टर भीमराव अंबेडकर जी क्या करते हैं, पश्चिम बंगाल से हमारा चुनाव हार जाते हैं। ठीक हो गया। तो उसके बाद पुनः चुनाव कहाँ से करा जाता है? पुनः चुनाव करा जाता है कहाँ से? बम्बई से। ठीक है, बम्बई से करा जाता है और बम्बई से क्या हो जाते हैं, चुनाव जीत जाते हैं मनोनीत आधार पर। अब सबसे बड़ी बात देखिएगा, जो हमारी संविधान सभा बनी उस संविधान सभा में जो सदस्य चुने गए वो सदस्य कहाँ से चुने गए? हमने कहा कि सबसे पहले में कितने सदस्य चुने गए थे, मैंने बात करी थी तीन सौ नवासी सदस्य पहले में चुने गए थे। ठीक है, तीन सौ नवासी सदस्य जब क्या करेंगे चुने गए, तो उन तीन सौ नवासी सदस्य जो हमारे चुने गए थे वो कहाँ से चुने गए? अब देखिए जो तीन सौ नवासी सदस्य हमारे चुने गए वो देखिए मैंने कहा था उसमें से दो सौ तिरानवे सदस्य ब्रिटिश शासन से चुने गए थे। मैंने कहा था बयानबे सदस्य देसी रियासत से चुने गए। फिर मैंने कहा जो चार हमारे व्यक्ति थे वो चीफ कमिश्नरी से चुने गए थे। ठीक है, मैंने इसी चीज़ को कहा कि अगर जब मुस्लिम लीग ने इसमें क्या करा, विवाद करा, तो घटकर जो संख्या रह गई वो थी वो तीन सौ नवासी से कितनी रह गई थी, वो दो सौ निन्यानवे रह गई थी। कितनी रह गई थी हमारी, दो सौ निन्यानवे रह गई थी। ठीक हो गया। अब एक चीज़ देखिएगा, जो ये तीन सौ नवासी सदस्य थे, ये तीन सौ नवासी सदस्य कैसे चुने गए? ये प्रत्येक दस लाख की जनसंख्या से, क्या प्रत्येक दस लाख की जनसंख्या से एक व्यक्ति का चुनाव किया गया था, वो भी मनोनीत आधार पर। समझ रहे हैं, इसके लिए प्रत्यक्ष रूप से कोई चुनाव नहीं कराया गया था, इसके लिए मनोनीत आधार पर चुनाव कराया गया था। और जो तीन सौ नवासी सदस्य हमारे चुने गए थे वो कैसे चुने गए थे? प्रत्येक दस लाख की जनसंख्या से क्या कराया गया था, एक व्यक्ति को चुना गया था। ठीक हो गया। अब एक चीज़ का बड़ा ध्यान देना, मैंने कहा था कि जब मूल जब हमारा संविधान बन रहा था उस समय जब संविधान सभा बनी, जो सदस्यों की संख्या थी मैंने कहा कि तीन सौ नवासी थी, लेकिन बाद में घटकर जब मुस्लिम लीग ने बहिष्कार किया तो कितनी होगी हमारी, दो सौ निन्यानवे हुई थी। ठीक हो गया। तो ठीक है दोस्तों, लगभग संविधान सभा के बारे में जितने भी क्वेश्चन बनते थे हमने आपके साथ डिस्कस किया है। इसके बाद हम पॉलिटी के अन्य टॉपिक भी आपसे डिस्कस करेंगे जो एग्जाम की दृष्टि से काफ़ी महत्वपूर्ण साबित होंगे। आगामी फॉरेस्ट गार्ड के लिए आप इस रिवीजन सीरीज का एक बार फिर से अध्ययन कीजिएगा, आप लोगों को इससे बिल्कुल बेनिफिट मिलेगा। ठीक है दोस्तों, तो चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, कमेंट करें। Thank you.